नमस्कार दोस्तों, Dhoop Aratrik में आपका स्वागत है। दोस्तों मैं आपको आज बताऊंगा कि किस तरीके से आप मार्गशीर्ष महीने में जो है माँ की धूप आराधना कर सकते हैं। वैसे बहुत सारे लोगों ने मुझसे ये पूछा है कि क्या मार्गशीर्ष महीने की जो अमावस्या है उस दिन जो है माँ काली की ही पूजा करनी होती है, यानी कि अगर हम घर पे भी पूजा करें तो क्या माँ काली के सामने ही धूप दीप से उनकी पूजा आरती करनी होगी, या फिर हम जो है माँ दुर्गा के फ़ोटो के सामने भी वो कर सकते हैं, जैसे कि हम नवरात्रि में माँ के सामने धूप दीप करते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको एक विषय बताता हूँ दोस्तों, आप अगर शाक्त मत से करते हैं, यानी कि आपके घर में जो है ए माँ की ये पूजा प्रचलित है ए और माँ काली की पूजा आप लोग अपने घर पे करते हैं, तो आप बेशक माँ काली की पूजा ही कर सकते हैं, इसमें कोई समस्या नहीं है। और ऐसा भी नहीं है कि घर पे Kali puja वर्जित है या फिर ऐसे जो कई सारे भावनाएं लोगों के मन में है वो पूरी तरीके से सही नहीं है दोस्तों। असल में क्या होता है दोस्तों, हर किसी के अपने अपने इष्ट होते हैं। जो माँ को इष्ट मानकर चलते हैं वो माँ की पूजा बिल्कुल कर सकते हैं, काली रूप में ही कर सकते हैं, कोई समस्या नहीं है। पर जिन घरों में जो है बहुत सारे लोग जो है वैष्णव मत से चलते हैं या फिर माँ की पूजा भी जो है वैष्णव मत से ही करते हैं कि आ, मतलब अगर माँ की वो पूजा घर पे रोज़ प्रतिदिन भी करते तो वैष्णवी रूप में ही माँ की पूजा करते हैं, तो वो अगर Kali puja नहीं कर पा रहे हैं घर पे तो वो क्या करेंगे? तो उन्हें क्या करना चाहिए दोस्तों, उन्हें जो है माँ के जो भी सारे फोटो वो रोज़ पूजा करते हैं, यानी कि चाहे वो, वो माँ की जो है शेरावाली रूप की हो या फिर माँ की दुर्गा या जगद्धात्री किसी भी रूप की हो, तो माँ की उस रूप में ही जो है उन्हें धूप दीप करना चाहिए। अमावस्या की पूजा में आपको माँ की पूजा करना है, ज़रूरी नहीं है कि आपको काली माँ की फ़ोटो में ही पूजा करना है या दुर्गा माँ की फ़ोटो में ही पूजा करना है। ज़्यादातर जो है हम लोग काली माँ की या दुर्गा माँ की ही पूजा करते हैं। जिन घरों में काली माँ की पूजा प्रचलित है वो लोग काली माँ की ही पूजा करें इस दिन, और जिन घरों में जो है काली माँ की ही पूजा उस तरीके से नहीं होती है तो उन्हें नए तरीके से फ़ोटो लाने की कोई ज़रूरत नहीं है। देवी माँ की जो भी फ़ोटो है, यानी कि माँ शेरावाली की हो या फिर जो है अष्टभुजा, यानी कि माँ जो अष्टभुजा है उनकी पूजा आप कर सकते हैं। माँ दशभुजा की अगर महिषासुर मर्दिनी मूर्ति भी आपके घर में है, मूर्ति मतलब फोटो आपके घर में है, तो आप उसमें भी माँ की पूजा कर सकते हैं। आप चाहे तो घट स्थापना करके भी माँ की पूजा कर सकते हैं, कोई समस्या उसमें नहीं है। अमावस्या तिथि पर जो है आप जिस चौकी पर माँ को रखेंगे वहाँ पर सबसे पहले तो आपको लाल कपड़ा बिछाना होगा। हाँ दोस्तों, इस बारे में आपको ये ध्यान रखना होगा कि अमावस्या तिथि में जो भी पूजा हो, चाहे आप वैष्णव मत से ही क्यों ना करें, आपको उस दिन चौकी पर हमेशा लाल कपड़ा ही बिछाना होगा। और अगर आप भी लाल कपड़े पहनकर ही पूजा करते हैं तो ये पूजा जो है बहुत ही ज़्यादा फलदायी हो जाता है। तो इस दिन जो है आप लाल कपड़ा बिछाकर माँ के फ़ोटो रख लीजिए और उन्हें लाल फूलों से, यानी कि जबा पुष्प से या फिर गुलाब के फूल से भी, बहुत सारे लोग कहते हैं कि गुलाब जो है विदेशी फूल है तो हम माँ को कैसे चढ़ाएंगे, वो ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों। आप गुलाब के फूल भी जो है माँ को चढ़ा सकते हैं, माँ को सजा सकते हैं, उससे कोई समस्या उसमें नहीं है। पर जो गंध पुष्प यानी कि पुष्प जब निवेदन किया जाता है तो निवेदन में आप गुलाब के पुष्प इस्तेमाल ना करें दोस्तों। तो माँ को आप बहुत अच्छे तरीके से सजा लीजिए। उसके बाद अगर आप घट स्थापना करना चाहते हैं तो घट स्थापना से भी आप पूजा कर सकते हैं, या फिर केवल जो है दो धुनुची धूप जलाकर भी आप पूजा कर सकते हैं दोस्तों। वो आप घट स्थापना करिए और घट स्थापना के बाद जो है आप माँ के सामने सबसे पहले तो जो है धूपाग्नि प्रज्वलित करें, यानी कि माँ के सामने धूप जलाए, चाहे वो गोबर के कंडे से ही हो या फिर नारियल के छिलके से हो, उसमें गुग्गल धूप घी ये सब कुछ आप ज़रूर डालें। और उसके बाद जो है ये माँ को कहे कि माँ हाँ मैं आपकी पूजा जो है शुरू कर रहा हूँ। दोस्तों मैं एक विषय आपको यहाँ पर बता देना चाहता हूँ कि जो मैं पहले बोलना भूल गया था कि अमावस्या की पूजा हमेशा संध्या की बाद ही करें, यानी कि संध्या आपके जो कृत्य है, आपकी संध्या आरती वगैरह ये सब कुछ संपन्न करने के बाद ही जो है आप अमावस्या तिथि की पूजा शुरू करें दोस्तों। तो आप जब भी अमावस्या की पूजा करेंगे, कोई भी अमावस्या हो, तो वो आपको संध्या कृत्य के बाद ही करना होगा, अगर उस दिन जो है संध्या के बाद अमावस्या तिथि है। क्योंकि जिस दिन रात्रि में अमावस्या होती है, बहुत सारे लोग क्या करते हैं, अमावस्या तिथि है तो दूसरे दिन सुबह जाकर भी पूजा करते हैं, ये सही तरीका नहीं होता है दोस्तों। हमेशा अमावस्या तिथि में उसी दिन आपको पूजा करना होगा माँ की, जिस दिन जो है रात्रि में अमावस्या है। तो दोस्तों आप इस तरीके से ये जो है ये आप सबसे पहले तो सजा लीजिए, धूपाग्नि प्रज्वलित कर लीजिए, घट स्थापना अगर आप करना चाहते हैं तो आपने घट स्थापना कर लीजिए। उसके बाद जो है आप कलश पूजन करें। सबसे पहले आपको माँ की कलश में पूजन करना होगा, यानी कि अक्षत से आप चाहे तो उपाध्य तक यानी कि पैर धोने के जल भी माँ को चढ़ा सकते हैं। आप अक्षत चढ़ाइए माँ को, उसके साथ साथ बिल्वपत्र चढ़ाइए, उसके साथ साथ रक्त चंदन यानी कि लाल रंग के जो चंदन है वो आप चढ़ाइए दोस्तों। और उसके साथ साथ जो है आप माँ को पुष्प भी चढ़ाइए, गंध पुष्प, अक्षत और बेलपत्र एक साथ भी आप माँ को चढ़ा सकते हैं। उसके बाद जो है माँ को धूप निवेदन करें। धूप निवेदन करने के बाद जो है माँ को ओ उसके बाद आप अगर नारियल या फिर कुछ भोग वगैरह चढ़ाना चाहते तो आप वो भी चढ़ा सकते हैं, या फिर जो है धूप निवेदन के बाद जो है ये माँ को वो पुष्पांजलि दे फिर से। हाँ दोस्तों, ये पुष्पांजलि होता है पूजा के बाद की, क्योंकि ये जो है ना उपचार के ये अंग होता है पुष्पांजलि। जैसे कि हमने पंच उपचार से यानी कि अक्षत से, बिल्वपत्र से, चंदन से, पुष्प से, धूप से हमने पूजा की माँ की। उसके बाद जो है ये माँ को अगर आप कुछ भोग वगैरह चढ़ाते हैं तो वो आप चढ़ा सकते हैं, या फिर जो है आपको जल अर्पण करके यानी कि ये पीने के ये जो वो पानीय जल है वो माँ के सामने आपको रखना ही है पहले से। उसके बाद ही ये जो है ये दोस्तों यानी कि अगर आप पानीय जल उस समय नहीं चढ़ाते, आप भोग अलग से चढ़ा रहे हैं तो आप भोग के समय पानीय जल चढ़ाएं, या पर आप जो है पहले से ही जो है माँ के सामने एक पानीय जल भर के रख सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों ओ उसके बाद आपको जो करना है, यानी कि आपने धूप निवेदन के बाद आप पुष्पांजलि दें, उसके बाद अगर आप Dhoop Havan करना चाहते हैं तो आप Dhoop Havan ज़रूर करें। वैसे दोस्तों वो अमावस्या तिथि पर अगर आप हवन करते हैं ना तो बहुत ही अच्छा होता है। वैसे हमारे लिए तो ये संभव नहीं होता है कि हम बहुत बड़े तरीके से हवन करें, क्योंकि हमें बहुत समय जानकारी नहीं होती है और हम लोग कई समय बाहर रहते हैं, या फिर जो होता है हमें पूरे विधि का पता होने के ना कारण जो होता है, पता ना होने के कारण जो होता है हम हवन नहीं कर पाते। तो Dhoop Havan इसका सबसे अच्छा विकल्प है कि आप जो है Dhoop Havan के माध्यम से ही माँ को अग्निहोत्र जो है निवेदन करिए और उसके बाद जो है एक बार फिर से पुष्पांजलि करिए। तीन बार पुष्पांजलि करने के बाद आप आरती करें दोस्तों। दोस्तों इस तरीके से जो है आपको अमावस्या की पूजा जो है वो संपन्न करनी चाहिए, यानी कि माँ को संपूर्ण तरीके से समर्पित करना चाहिए। आरती के बाद जो है धूप दीप प्रसाद रूप में आप सबको दे दोस्तों, आपके घर में जो को, कोई भी है, क्योंकि अमावस्या की तिथि पर जो धूप दीप आप कर रहे हैं ना वो अगर आप अपने पूरे घर में देते हैं या फिर आप अपने आस पड़ोस के लोगों में भी आप अगर बांटते हैं, उसे प्रसाद की तरह देते हैं ना, तो इससे नकारात्मकता जो है वो पूरी तरीके से हमारे जीवन से चली जाती है। किसी भी काम में जो है नकारात्मकता के कारण जो है हमें कोई समस्या हो रही है या फिर कोई बाधा आ रही है दोस्तों, तो इससे क्या होगा, आ, इस धूप दीप के तेज से जो है ना बहुत ही अच्छा होता है। इसलिए मैं आपको फिर से कहूँगा दोस्तों कि अगर आप हवन कर पाते हैं तो करिए, और अगर आप हवन नहीं कर पा रहे हैं तो इस अमावस्या तिथि पर जो है आप यानी कि मार्गशीर्ष अमावस्या तिथि पर आप जो है ज़रूर से दोस्तों जो है आप Dhoop Havan ज़रूर करिए, यानी कि माँ को जो है धूप आहुति ज़रूर दे दोस्तों। तो दोस्तों वो इस तरीके से जो है आप मार्गशीर्ष अमावस्या पर माँ की पूजा कर सकते हैं। आप काली माँ की अगर पूजा करना चाहें या फिर आपके घर के काली माँ की पूजा होती है या फिर उनके फ़ोटो है तो उसमें भी आप पूजा कर सकते हैं, और अगर नहीं है तो आपको अलग से ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है। आपके घर में देवी माँ के जो भी फोटो है उसमें ही आप जो है कलश स्थापना करके माँ की पूजा कर सकते हैं। पर आपको जो धुनजी अगर आप इस दौरान जलाते हैं तो ये ज़्यादा अच्छा होगा, और अगर आपके पास दो धुनजी नहीं है दोस्तों तो आप एक धुनजी में ये पूजा संपन्न कर सकते हैं, कोई समस्या नहीं है। पर कोशिश करें दोस्तों कि ये आरती के दीपक और धुनची धूप जब आप जला रहे हैं तो उसमें घी का ही इस्तेमाल आप करें दोस्तों। वैसे आप एक दीपक अगर जला रहे हैं तो आप तेल से जलाएं, पर आरती के जो दीपक या फिर धूप जो आप जला रहे हैं उसमें शुद्ध घी का प्रयोग आप अवश्य करें। तो दोस्तों इस तरीके से आप मार्गशीर्ष महीने के दौरान जो है माँ की अमावस्या तिथि की पूजा करें, और आप मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताएं दोस्तों कि आप किस तरीके से पूजा करते हैं या फिर आप इस बारे में क्या सोच रहे हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे आपसे अगले किसी वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।